Kidney की बीमारी की अर्ली और टाइमली डायग्नोसिस बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अर्ली और टाइमली डायग्नोसिस हो जाने से इससे होने वाली गंभीर क्षति को रोका जा सकता है। जिन मरीजों में इस बीमारी के होने की संभावना अधिक होती है उन्हें रेगुलर अपने किडनी के फंक्शंस की जांच या kidney ki janch से संबंधित रोग होने वाले या उनसे होने वाली जांच को लगातार कराना चाहिए, जिससे हम इसकी अर्ली डायग्नोसिस कर पाएँ। अब kidney ki janch कुछ सिंपल टेस्ट के द्वारा kidney की बीमारी की जांच हम कर सकते हैं, जैसे खून की जांच जिसे हम kidney function test कहते हैं। उसमें किडनी के फंक्शन का एक मार्कर होता है जिसे हम क्रिएटिनिन कहते हैं। क्रिएटिनिन का जो नॉर्मल लेवल है, नॉर्मल लेवल से बढ़े होना किडनी की खराबी को इंडिकेट करता है। तो जब भी किसी जांच में क्रिएटिनिन का लेवल नॉर्मल लेवल से बढ़ा हुआ है, आपको तुरंत अपने फिजिशियन को संपर्क करना चाहिए। इसके अलावा कई और चीज़ें हैं। शरीर में खून की कमी होना बिना किसी कारण के, अनीमिया जो कि और किसी बीमारी से एक्सप्लेन नहीं हो पाता है, वो भी किडनी की खराबी को शो करता है। इसके अलावा यूरिन में प्रोटीन का आना, यूरिन में खून का जाना, ये भी किडनी की बीमारी को शो करता है। इसके अलावा ultasound करके अगर किडनी का जो नॉर्मल साइज़ है उससे छोटी किडनी है या सिकुड़ी हुई किडनी है, वो भी ये इंडिकेट करती है कि किडनी में खराबी है। इसके लिए आपको फिजिशियन से संपर्क करना चाहिए। एक और जांच होती है जिससे हम किडनी की लगातार होने वाली कार्य क्षमता को नापते हैं, जिसे हम ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बोलते हैं। Glomerular filtration rate per minute kidney से एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोडक्ट्स के निकलने का रेट है। नॉर्मल स्वस्थ व्यक्तियों में इसकी रेंज जो है वो 90 ml पर मिनट लगभग होती है, जो ये बताती है कि किडनी प्रति मिनट 90 ml waste product शरीर से बाहर निकाल सकते हैं।